मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने जिला कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को लोगों के हित में काम करने और संवेदनशीलता और जवाबदेही के साथ काम करने के निर्देश दिए हैं। श्री साय ने आज मुख्यमंत्री निवास कार्यालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जिला कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि कलेक्टर से लेकर पटवारी तक और एसपी से लेकर आरक्षक तक सबको जनता की सेवा में तत्पर रहना होगा। बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि राजस्व विभाग में ग्रामीण स्तर पर पटवारी और आरआई द्वारा बंटवारा, नामांतरण का काम ठीक से और त्वरित रूप से नहीं होने की शिकायतें मिल रही है। उन्होंने कहा कि ये सुनिश्चित किया जाए कि राजस्व विभाग के काम को लेकर आम जनता को परेशानी का सामना न करना पड़े। श्री साय ने कहा कि डीएमएफ फंड की राशि नियमानुसार खर्च किया जाए और उसका दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। मुख्यमंत्री ने बताया कि डायरेक्ट बेनिफिट स्कीमों में शासन की ओर से अंतरित राशि किए जाने के बाद भी कुछ हितग्राहियों को खाते में राशि न पहुंच पाने की शिकायत रहती है, उनका तत्काल संज्ञान लिया जाए। मुख्यमंत्री ने कहा कि बस्तर के माओवादी आतंक को नियंत्रित करने के लिए स्थापित किए गए सुरक्षा कैंप की छवि लोगों में सुविधा कैंप के रूप में होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार ने लोगों को बुनियादी सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए नियद नेल्लानार योजना शुरू की है।